नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Patwal job update में। आज हम बात करेंगे उत्तराखंड प्राथमिक शिक्षक भर्ती जिला पिथौरागढ़ की, जहां पे टोटल 220 पदों पर आवेदन मांगे गए थे और चार वेटिंग लिस्ट यहां पे जारी हो चुकी है। तो हम पांचवी वेटिंग लिस्ट का यहाँ पे एनालाइज करेंगे कि यहाँ पे जो पांचवी वेटिंग लिस्ट आएगी उसमें किस किस बीएड तक का सिलेक्शन हो सकता हो सकता है और डीएलएड की जो लास्ट कट ऑफ थी कि वो कितनी आ सकती है। आप सभी को अपना गुणांक पता होगा, ठीक है, आप सभी को अपनी लास्ट कट ऑफ अपनी गुणांक पता होगा कि हमारा इतना है। उस इस वीडियो को देखकर आपको ये आइडिया आ जाएगा कि जो आपका जो गुणांक है कि इसमें जो वेटिंग लिस्ट में आपका नंबर आ सकता है या नहीं आ सकता है। तो हम पूरा एनालाइज करेंगे, आप वीडियो को पूरा देखें तभी आपको समझ आएगा। तो नियुक्ति में यहाँ पे अगर हम बात करें तो लगभग पिथौरागढ़ में 120 पद भर चुके हैं और 100 पदों पर यहाँ पे पांचवी वेटिंग लिस्ट आनी बाकी है, ठीक है। जो चौथी वेटिंग लिस्ट आई थी उसके नियुक्ति पत्र भी जारी नहीं हुए थे, तो लगभग यहाँ पे 100 प्लस सीटें रिक्त है जिन पे यहाँ पे पांचवी वेटिंग लिस्ट आनी है। तो हम पांचवी वेटिंग लिस्ट का एनालाइज करेंगे, ठीक है, तो आप वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले हम डीएलएड की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी कट ऑफ दे रखी है। डीएलएड जनरल की अगर हम बात करें जो यहाँ पे पांचवी वेटिंग लिस्ट आएगी उसके बारे में, तो डीएलएड में आप देखते हैं जो लास्ट कट ऑफ थी फोर्थ वेटिंग लिस्ट की वो थी seventy nine point five zero और जो नेक्स्ट वेटिंग आएगी पांचवी उसमें आप देख सकते हैं सेवेंटी एट और सेवेंटी सेवन वालों तक का नंबर आ सकता है। अगर आप सेवेंटी सेवन और सेवेंटी सेवन के बीच हैं, सेवेंटी एट के बीच में, तो आपका नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट में आ जाएगा डीएलएड में। और एससी की अगर हम बात करें तो एस सी डीएलएड की थी सेवेंटी वन पॉइंट टू थी, तो जो, जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी उसके सेवेंटी और सिक्सटी नाइन और सिक्सटी एट वालों का सिलेक्शन इसमें हो जाएगा एस सी डी एल में। और एस सी बी एड की हम बात करें तो इसमें दो हज़ार सात वालों का नाम आया था और उनका जो गुणांक था fifty four point eight six. जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी उसमें फिफ्टी थ्री और फिफ्टी टू के आने के चांसेस हैं, दो हज़ार सात जिनका बी एड है। उसके बाद एस टी की अगर हम बात करें तो एस टी में seventy nine point one two D El Ed की लास्ट कट ऑफ थी, ठीक है। तो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट में आप लगा देगा seventy eight, seventy seven, seventy six तक आ सकता है। ओबीसी में seventy eight point three nine थी, नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट में seventy seven, seventy six, seventy eight point three eight इनका आ सकता है। और E W S B Ed में बी एड का सिलेक्शन हुआ था और इसमें जो बी एड की कट ऑफ थी sixty two point seven six और जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी उसमें दो हज़ार सात का नाम आएगा और देख लीजिएगा आप उसके जो सिक्सटी वन और यहाँ पे लग सिक्सटी, फिफ्टी नाइन और फिफ्टी एट वालों का नाम आएगा और सिर्फ दो हज़ार सात का इसमें सिलेक्शन होगा E W S B Ed में, ठीक है, E W S B Ed में। तो और उसके बाद हम बात करें जेड बी सी में, तो आप सभी को पता होगा कि जेड बी सी में यहाँ पे स्टूडेंट नहीं मिल रहे थे डी एल एड वाले, तो इसमें सभी बी एड अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ था। देखते हैं इसमें जनरल में भी डी एल एड, जनरल में भी यहाँ पे बी एड का हुआ था जेड बी सी में, एस सी में भी, ओ बी सी में भी और ई डब्ल्यू सभी यहाँ पे बी एड अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ था। तो जनरल की जो कट ऑफ गई थी बी एड की वो गई थी sixty five point four, S C की गई थी seventy eight point zero nine, O B C की sixty three point seven four seven five और ई डब्ल्यू एस की गई थी sixty one point one सेवन। तो जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी उसमें भी 2007 वालों का सिलेक्शन होगा जेडबीसी में। पिथौरागढ़ जनपद में भी 2007 वालों का नाम आएगा जेडबीसी में। आप लगा लीजिएगा, आप अपनी कट ऑफ मैच कर लीजिएगा, ठीक है, जो बीएड वाले स्टूडेंट हैं। साइंस अदर की हम बात करें तो साइंस अदर में आप देख सकते हैं डीएलएड में जनरल की थी seventy nine point three double three, S C की थी seventy six point six four, B Ed S C की थी sixty point five nine zero five nine और इनका बी एड दो हज़ार सात का था। ओबीसी में seventy eight point three one और ई डब्ल्यू एस में बी एड अभ्यर्थी का नाम आया था sixty three point zero one, दो हज़ार सात का इनका बी एड था। जो जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी तो बी एड एस सी और E W S B Ed में इसमें 2007 वालों का नाम आएगा, ठीक है, इसमें 2007 का नाम आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डी एल एड में सेवेंटी एट सेवेंटी सेवन तक जा सकती है, इसमें भी seventy five seventy four, O B C में सेवेंटी सेवन और सेवेंटी सिक्स, तो इनका आपको इसमें 2007 ही का नाम आएगा बी एड वालों में, सिर्फ 2007 ही वालों का यहाँ पे नाम आएगा, बाकी और किसी का यहाँ पे आने के चांसेस नहीं है। हिंदी अगर हम बात करें, हिंदी में यहाँ पे, हिंदी में भी यहाँ पे काफ़ी कम अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ था बीएड में। तो जनरल में यहाँ पे सेवेंटी, सेवेंटी पे आ गई थी डीएलएड की मेरिट। बीएड में आपकी जो हिंदी की मेरिट थी seventy four point nine five और 2006 का बीएड था। S C B Ed, S C B Ed में forty eight point eight five, दो हज़ार पाँच का B Ed, O B C B Ed में fifty three point eight nine, दो हज़ार छः का बीएड, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीएड अगर हम बात करें यूआर की तो इसमें 2006 ही का नाम आएगा क्योंकि मेरिट यहाँ पे seventy four point nine five पे रुकी हुई थी। एस सी बी एड की अगर हम बात करें तो forty eight point eight five थी 2005, तो इसमें 2006 वालों का नाम आएगा। ओ बी सी बी एड में भी 2006 ही का नाम आएगा, ठीक है। तो आप लगा लीजिए, सिर्फ यहाँ पे चेंज हो सकता है, यहाँ पे 2006 वालों का नाम आ सकता है, बाकी यहाँ पे, यहाँ पे भी 2006 का नाम आएगा और हिंदी में और ओबीसी में भी 2006 वालों का नाम आएगा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट बचे हैं बीएड में। तो इंग्लिश की अगर हम बात करें तो इंग्लिश में यूआर की जो कट ऑफ थी डीएलएड की sixty six point zero four, S C की थी sixty four point six two, O B C की थी seventy five point four three और ई डब्ल्यू एस इंग्लिश में सिर्फ एक बी एड अभ्यर्थी का सिलेक्शन हुआ था, उनका गुणांक था fifty nine point zero nine और दो हज़ार छः का गुण, दो हज़ार छः का बी एड था। तो E W S B Ed English में भी यहाँ पे 2006 वालों का सिलेक्शन होगा और जिनका गुणांक 58 के आसपास था उनका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। और जनरल में आप देख सकते हैं डीएलएड में 75, 74, इसमें 63, 62, इसमें 74, 73 का नाम आने के चांसेस हैं डीएलएड में, ठीक है। और आर्ट अदर की हम बात करें जिनका सब्जेक्ट जो 20% होते हैं, ठीक है, ये अदर वाले, तो इसमें जनरल की मेरिट थी seventy five point five three, इसमें बी एड अभ्यर्थी का भी सिलेक्शन हुआ था जिनका गुणांक था fifty three point double zero, दो हज़ार सात का बी एड था। एस सी में sixty one point five two D El Ed, S T में seventy three point eight zero D El Ed, O B C में seventy five point four seven और ई डब्ल्यू एस में बी एड अभ्यर्थी का सिलेक्शन हुआ था जिनका sixty three point zero three था, दो हज़ार सात का बी एड था। तो 2000 अगर हम यू आर की बात करें आठ अदर में तो इसमें 2006 वालों के नाम आ सकते हैं, ठीक है, इसमें यू आर बी एड में। एस सी की आप लगा दें डी एल एड में 60 और 58 के बीच रहेगी, एस टी में 71 के तक रहेगी और ओ बी सी में आप लगा लीजिए 71 तक लास्ट कट ऑफ आ सकती है डी एल एड की 71 तक।
ठीक है, जिनका सेवेंटी तक गुणांक है। और E W S B Ed में 2007 ही का सिलेक्शन होगा, जिनका गुणांक यहाँ पे सेवेंटी टू और सेवेंटी वन होगा, ठीक है। बी एड 2007 का होगा, सेवेंटी टू और सेवेंटी वन जिनका गुणांक होगा। तो आप लोग अपने विषय वाइज उस स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, तब आपको आइडिया आ जाएगा कि जो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट आएगी पिथौरागढ़ में, जहाँ पे जहाँ पे सौ प्लस सीटें हैं, वहाँ पे आपका नाम आ सकता है या नहीं आ सकता, आपको एनालाइज हो जाएगा। तो ये पिथौरागढ़ जनपद का था। इससे पहले हम रुद्रप्रयाग और, और रुद्रप्रयाग और बागेश्वर का कर चुके हैं और चमोली का कर चुके हैं, तो आप लोग उनको भी देख सकते हैं। तो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट का हमने पूरा एनालाइज कर लिया है कि नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट में किस किस का नाम आएगा, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से वीडियो देखना, तभी आपको क्लियर समझ आएगा कि आपका आपका नाम आ सकता है या नहीं आ सकता है। इसके बावजूद भी अगर किसी को कन्फ्यूजन होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोल दीजिएगा। धन्यवाद।